तो जिस वीडियो का सबसे ज़्यादा आप लोगों को इंतज़ार था वो वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे आ चुकी है। ये वाला जो आप लोग पैकेज देख रहे हो इसको मैंने ऑर्डर किया है olx renew website से, और इस website का प्रोडक्ट किस तरह का होता है वो आज हमें पता चल जाएगा। और यहाँ पे olx renew website से मैंने ऑर्डर किया है iPhone 12 mini sixty four G B green colour का। तो चलिए इसको अनपैक करते हैं और देखते हैं प्रोडक्ट का क्वालिटी हमें कैसा मिलता है। हालांकि ये website एकदम नया है तो इसलिए मैं भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नर्वस हूँ कि प्रोडक्ट हमें एक्चुअल किस तरह का क्वालिटी का मिला होगा। यहाँ पे अगर हम लोग पैकेज की बात करें तो लगभग चार दिन पहले मैंने ऑर्डर किया था, तो यहाँ पे चार दिन में पैकेट मेरे पास आ गया है। और अगर हम लोग प्राइस की बात करें iPhone 12 mini की, तो यहाँ पे आप लोग प्राइस देख सकते हो, लिखा हुआ है twenty seven thousand six hundred। हालांकि एक हज़ार रुपया मुझे डिस्काउंट मिला था, तो कुल मिला के iPhone 12 mini sixty four G B के लिए मुझे पे करना पड़ा था छब्बीस हज़ार छः सौ रुपया। तो चलिए देखते हैं कि छब्बीस हज़ार छः सौ रुपया में ये जो एक्सीलेंट कंडीशन वाला iPhone 12 mini है वो वाकई में एक्सीलेंट है या पुअर क्वालिटी है या कैसा क्वालिटी है। तो चलिए फटाफट इसको खोल लेते हैं। तो पैकेट आप लोग देख सकते हो, सिंपल यहाँ पे प्लास्टिक का पैकेट है और यहाँ पे एक कुरियर इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। तो चल चलिए जल्दी से जल्दी इसको हम लोग खोल लेते हैं और देखते हैं कि अंदर हमें क्या कुछ मिल जाता है। तो यहाँ पे हम लोग बॉक्स खोलने में ज़्यादा देर नहीं करेंगे, तो यहाँ पे इस तरह से काट लेंगे डायरेक्टली, और यहाँ से इसके अंदर हमें और एक बॉक्स मिल जाएगा जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसको भी फटाफट हटा लेते हैं और देखते हैं कि हमें किस तरह का क्वालिटी का। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें एक चीज़ पता चल जाती है कि olx renew website से हमें ओरिजिनल बॉक्स तो नहीं मिलता है। यहाँ पे I hope billing information वगैरह दिया हुआ है, तो बिलिंग इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, twenty seven thousand six hundred ही लिखा हुआ है। हालांकि मुझे कूपन डिस्काउंट मिला था, मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ। ये पैकेट आप लोग देख सकते हो फ़ोन प्रो की तरफ से आता है। That's mean ये जो olx renew website है वो अपना फ़ोन नहीं बेचता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो और एक चीज़, ये जो स्टिकर है ये केसीफाई वाला स्टिकर है, और यहाँ पे आप लोग नीचे भी देख सकते हो केसीफाई लिखा हुआ है। That's mean olx renew कोई एक website नहीं है, ये डायरेक्टली केसीफाई से आपका फ़ोन जो है वो परसेल करा देता है। मतलब olx renew का कोई यहाँ पे एग्जिस्टेंट नहीं है। आप यहाँ पे केसीफाई से ऑर्डर करो या olx renew website से ऑर्डर करो, बात एक ही है। यहाँ पे फ़ोन प्रो का जो कम्प्लीटली यहाँ पे चीज़ें हैं वो केसीफाई के साथ मर्ज होता है, और यहाँ पे आप लोग ये देख ही सकते हो सारा चीज़ यहाँ पे केसीफाई पे ही मेंशन है। तो चलिए फटाफट इसको खोल के देखते हैं और देखते हैं कि हम लोगों का यहाँ पे 12 मिनी का कंडीशन किस तरह का हमें देखने को मिलता है। तो पैकेट देख सकते हो आप लोग, कुछ सील है और यहाँ पे एक, दो और तीन स्टिकर लगाया हुआ है और तीनों स्टिकर यहाँ पे सील है। तो इसको भी फटाफट हम लोग काट लेते हैं। तो ये एक कट गया दूसरा भी कट गया और ये तीसरा हम लोगों का कट गया। मैंने जो प्रोडक्ट ऑर्डर किया था वो एक्सीलेंट कंडीशन का प्रोडक्ट था। तो देखने वाली बात यहाँ पे होगी कि एक्सीलेंट कंडीशन में हमें किस तरह का प्रोडक्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मिल जाता है हमें फ़ोन। फ़ोन को हम लोग कुछ देर के लिए साइड में रखते हैं, बाकी चीज़ों के ऊपर थोड़ा सा यहाँ पे नज़र देते हैं। तो इसके बाद हमें मिल जाता है SIM ejector pin, phone pro की तरफ से वारंटी कार्ड, उसके बाद हमें मिल जाता है चार्जर। चार्जर आप लोग देख सकते हो 20 वाट का यहाँ पे एक कॉपी चार्जर है और ये ओरिजिनल चार्जर नहीं है, लेकिन इसे आप फर्स्ट कॉपी चार्जर कह सकते हो क्योंकि ये लुक लाइक आपको एप्पल चार्जर जैसा ही लगेगा, लेकिन देखने पे ही आपको लग जाएगा कि ये ओरिजिनल नहीं है। रही बात अगर हम लोग और चीज़ों की बात करें तो इसके नीचे आई होप हमें एक डेटा केबल भी मिल जाता है जो कि है USB type C to lightning cable. तो यहाँ पे देख सकते हो, और ये भी फर्स्ट कॉपी वाला है, दैट्स मीन ये भी ओरिजिनल नहीं है और देख के ही आपको लग जाएगा कि ये सारी चीज़ जो है वो ओरिजिनल नहीं है। तो सारी चीज़ों को हम लोग साइड में रखते हैं और आ जाते हैं हमारे फ़ोन की तरफ और देखते हैं कि फ़ोन हमारा यहाँ पे ओरिजिनल है कि नहीं है। तो फ़ोन देख सकते हो कुछ इस तरह का फिर से एक पैकेट में है। हालांकि अगर ओरिजिनल बॉक्स ओरिजिनल चार्जर मिलता तो ये एक अच्छी बात होता, लेकिन इसमें एज सच कोई नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे फिजिकल कंडीशन की बात करें तो पीछे से यहाँ पे आप लोग फ़ोन देख सकते हो, आपको यहाँ पे कहीं भी कोई स्क्रैच नज़र नहीं आएगा। अगर हम लोग यहाँ पे कैमरा रिंग की बात करें तो ज़्यादातर फ़ोन में मैंने नोटिस किया है कि सेकेंड हैंड फ़ोन में कैमरा रिंग में बहुत ज़्यादा स्क्रैचेज रहता है, लेकिन इसमें नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे फ्रेम की बात करें तो फ्रेम आप लोग देख सकते हो, फ्रेम भी यहाँ पे नया जैसा ही है, तो फ्रेम में भी यहाँ पे कोई स्क्रैच नहीं है। और जब भी आप सेकेंड हैंड फ़ोन ख़रीदते हो तब आप लोग एक बार डेफिनेटली ये जो स्क्रू है, ये स्क्रू डेफिनेटली एक बार चेक करना, क्योंकि अगर स्क्रू में थोड़ा बहुत भी दाग रहेगा दैट्स मीन आपका फ़ोन को खोला गया है। और यहाँ पे मैं जैसा देख पा रहा हूँ स्क्रू में यहाँ पे कोई दाग नहीं है, दैट्स मीन फ़ोन को नहीं खोला गया होगा। तो अभी तक ये जो है वो अनओपन कंडीशन का एक फ़ोन हो सकता है। बाकी हम लोग आगे जब फ़ोन को ऑन करेंगे तब हम लोगों को और अच्छे से पता चल जाएगा कि किस तरह का यहाँ पे मिलने वाला है। बाकी मैं अगर क्विकली आप लोगों को बताऊं तो फ्रेम में स्क्रैच नहीं है। अगर हम लोग डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले में भी यहाँ पे कोई स्क्रैच नहीं है और ओवरऑल जो फिजिकल कंडीशन है उसे एक्सीलेंट कहा जा सकता है। अगर हम लोग एक बार 12 मिनी की साइज़ की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरे हाथों में यहाँ पे iphone 13 है और iphone 13 के साथ यहाँ पे आप लोग साइड बाय साइड कंपैरिजन कर सकते हो कि 12 मिनी का साइज आपको किस तरह का देखने को मिलेगा।
आप लोग यहाँ पे फ्रंट साइड से भी देख सकते हो। तो 12 मिनी का साइज आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। तो जो लोगों का हाथ बहुत बड़ा है, जैसे कि मेरा हाथ बहुत बड़ा है, तो उसमें आपको छोटा लगेगा, लेकिन जो लोगों का छोटा हाथ है उन लोगों के लिए ये फ़ोन तो ज़बरदस्त हो सकता है। तो चलिए मैं फटाफट फ़ोन को स्विच ऑन कर लेता हूँ और देखते हैं कि इस फ़ोन में क्या कुछ चीज़ें ओरिजिनल है, क्या डुप्लीकेट है, क्या पार्ट्स वर्किंग है, क्या पार्ट्स वर्किंग नहीं है। और वीडियो के अंत तक मैं आप लोगों का मेरा फाइनल वर्डिक्ट बताऊंगा कि आपको olx renew website से कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो वीडियो में आप लोग बने रहे। बाकी चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करना। तो चलिए मैं मिलता हूं आपको फ़ोन को कंप्लीट सेट करने के बाद। तो फ़ोन को यहाँ पे मैंने कम्प्लीटली सेटअप कर लिया है। सेटअप करने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको फ़ोन दिखने में लगेगा, जो कि यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। एक छुटकू सा फ़ोन है ये। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इसके फिजिकल बटन की, तो यहाँ पे आप लोग देखो प्लस बटन काम कर रहा है, माइनस बटन काम कर रहा है, साइलेंट बटन की बात करें तो ये भी काम कर रहा है। लॉक की यहाँ पे वर्किंग कंडीशन में है। लॉक की के साथ साथ हम लोग यहाँ पे फेस अनलॉक को भी चेक कर सकते हैं, तो फेस अनलॉक भी काम कर रहा है और मैंने अभी अभी फेस रजिस्टर भी किया है, तो फेस अनलॉक में भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम लोग इसकी चार्जिंग पोर्ट को एक बार टेस्ट करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो चार्जिंग यहाँ पे हो रहा है कि नहीं। तो आप लोग देख सकते हो चार्जिंग इस फ़ोन में हो रहा है। साथ ही साथ iPhone 12 mini में वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करता है, तो वायरलेस चार्जिंग भी हम लोग एक बार टेस्ट करके देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वायरलेस चार्जिंग भी जो है वो एकदम बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है। अगर हम लोग फ़ोन की स्पीकर की बात करें तो यहाँ पे हम लोग कोई भी चीज़ एक प्ले करके देखते हैं, इससे हम लोगों को स्पीकर क्वालिटी के बारे में भी पता चल जाएगा। तो कोई सा भी हम लोग एक वीडियो प्ले करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्पीकर जो है एकदम परफेक्टली काम कर रहा है। यहाँ पे स्पीकर है और यहाँ पे भी स्पीकर है, तो स्पीकर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लाउड है और सही से काम भी कर रहा है। स्पीकर में भी कोई दिक्कत नहीं है। एक बार हम लोग यहाँ पे ट्रू टोन चेक कर लेते हैं कि इसमें ट्रू टोन है कि नहीं। जो आपका ब्राइटनेस वाला बटन है इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, इससे आपको तीन ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ट्रू टोन मेरा ऑन या तो ऑफ हो रहा है। दैट्स मीन यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं समहाउ इसका डिस्प्ले ओरिजिनल है। बाकी हमें और अच्छे से टेस्ट करना है कि डिस्प्ले ओरिजिनल होगा कि नहीं, वो तो हमें थ्री यू टूल से पता चलेगा। अगर हम लोग इस फ़ोन की कैमरा की बात करें तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को कुछ इमेज सैंपल दिखा देता हूँ जो कि मैंने अभी-अभी क्लिक किया है। इससे आप लोगों को आइडिया लग जाएगा कि लगभग यहाँ पे किस तरह का आपको इमेज क्वालिटी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में ये सारे फोटो है।
बाकी इस फ़ोन का एक डिटेल्स कैमरा review मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगा। तो लगभग यहाँ पे दो चार दिन बाद आप लोगों को वो वाला वीडियो मेरे ही चैनल पे देखने को मिलेगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि जैसे ही मैं कैमरा review वाला वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। बाकी अगर हम लोग इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले इस फ़ोन में आपको बेहतरीन मिल जाता है और इस फ़ोन में आपको एक 60 हर्ट्ज वाला ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे इसका जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा है। और देख सकते हो आप लोग किसी भी एंगल से अगर आप टिल्ट करोगे तब भी आपको जो व्यूइंग एक्सपीरियंस मिलेगा वो बहुत ही सही मिलेगा। बाकी डिस्प्ले का कलर एक्यूरेसी आप लोग देख सकते हो। एज यूजुअल जो आईफोन में आपको यहाँ पे ओलेड डिस्प्ले मिलता है वो बहुत ही बेहतरीन मिलता है, तो इस फ़ोन में भी आपको एक बेहतरीन डिस्प्ले मिल जाता है। अगर हम लोग यहाँ पे बैटरी चेक करने की कोशिश करें तो यहाँ पे मैं बैटरी में आ जाता हूँ, बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग पे आ जाता हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैक्सिमम कैपेसिटी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 89% मैक्सिमम कैपेसिटी है, जो कि मेरे हिसाब से सही कंडीशन है। लेकिन प्राइस के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे 90 से ज़्यादा होता तो ये एक प्लस पॉइंट हो सकता था। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जा रहा था, तो मुझे लगा कि जो थ्री यू टूल्स वाला पार्ट है वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूंगा। क्या क्या पार्ट्स ओरिजिनल है, क्या क्या पार्ट्स डुप्लीकेट है, वो आपको उस वीडियो में पता चल जाएगा। बाकी एज यूजुअल मेरा एक्सपीरियंस olx renew के साथ अच्छा है। कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको कंसीडर करना पड़ेगा, जैसे कि पहले ये तो olx renew है ही नहीं, आपको केसीफाई से फ़ोन मिलता है और चाहे आप olx renew से ऑर्डर करो चाहे आप केसीफाई से ऑर्डर करो, तो मेरे हिसाब से दोनों जगह का प्राइस कंपैरिजन करना बहुत ज़रूरी है और प्राइस जहाँ पे कम है आपको वहीं से लेना चाहिए। दूसरी चीज़, आपको यहाँ पे ना तो ओरिजिनल बॉक्स मिलता है ना तो आपको यहाँ पे ओरिजिनल चार्जर मिलता है, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है। अगर इसमें हमें ओरिजिनल बॉक्स ओरिजिनल चार्जर मिलता तो ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि जब आप फ़ोन को रीसेल करोगे तब सामने वाले बंदा हमेशा आपको ओरिजिनल बॉक्स के लिए यहाँ पे डिमांड करता है। तो ये था ओवरऑल आज का Unboxing. बाकी मैं इस फ़ोन को 6-7 दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छे से यूज़ करूँगा। मैं अपना जो पर्सनल सिम है वो इस फ़ोन में डाल लूँगा और उसके बाद 6-7 दिन अच्छे से यूज़ करने के बाद इस फ़ोन का एक डिटेल्स review मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो उस वीडियो के लिए आप लोग डेफिनेटली रुकना, उसके बाद ही परचेजिंग डिसीजन बनाना, क्योंकि यहाँ पे बैटरी बहुत ज़्यादा मैटर करता है और यहाँ पे कुछ चीज़ें हो सकता है अभी के लिए तो सेट है, लेकिन 2-4 दिनों के बाद वो सारी चीज़ पता चल सकती है कि क्या-क्या इसमें खराबी है। तो अभी तक मुझे इसमें कोई भी चीज़ खराबी नहीं देखने को मिला है, तो आगे चल के अगर कुछ भी पता चलता है तो मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा।
और आप लोग भी मुझे बता सकते हो कि यहाँ पे iPhone 12 mini रिलेटेड आपको कौन सा कौन सा वीडियो देखना है। क्या आपको गेमिंग review देखना है, क्या आपको इसका बैटरी परफॉर्मेंस review देखना है, तो जो भी आपके मन में है वो आप लोग कमेंट करके बता देना। और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल में सब्सक्राइब ज़रूर करना।
तो हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.